Hello everyone, welcome to competition community. I am Tarun और मैं आज आपके साथ डील करने वाला हूं पेपर सेवन का बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक। ये होने वाला है आपका राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय संस्थानों से संबंधित पार्ट टू वाला इसका जो भाग होता है जिसमें 50 मार्क्स के क्वेश्चंस आते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट इसलिए भी हो जाता है क्योंकि इसका जो सिलेबस है वो फिक्स नहीं है। मतलब आपके पेपर में यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कि भाई राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय प्रमुख संस्थान जैसे वो यूनाइटेड नेशंस दे दिया, डब्ल्यू एच ओ दे देगा आपको, डब्ल्यू टी ओ दे देगा, World Bank, I M F and all ऐसा है ना, दो चार और इधर के संस्थान आपको दे देगा। लेकिन पेपर में हमने यह देखा है कि बहुत सारे ऐसे संस्थाओं से क्वेश्चंस पूछे गए हैं जो कि डायरेक्टली सिलेबस में कहीं पर मेंशन है नहीं। मतलब यूं कहें जैसे एक आध क्वेश्चन आपने देखा होगा नाटो से संबंधित पूछ दिया आपको, यूरोपियन यूनियन वहां पर उन्होंने पूछा है। समटाइम्स ये भी हो सकता है कि क्वाड से डायरेक्टली क्वेश्चंस आपको दिया, इनडायरेक्टली क्वेश्चन, बड़ा क्वेश्चन भी आ सकता है। G-20 हो गया, एससीओ हो गया, ये बहुत ज्यादा भी चर्चा में है दोनों के दोनों, है ना। तो कोशिश करेंगे अगली बार जो होगा अपन एससीओ पे बना लेंगे। इस बार जो है मैं G-20 को लेकर आ रहा हूँ क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा है कि G-20 से संबंधित कोई ना कोई चीजें आपको जरूर पूछी जाएंगी, डायरेक्टली पूछे, इनडायरेक्टली पूछे, आपके किसी भी एग्जाम में आ, मतलब Mains वाले पार्ट में दे चाहे प्रीलिम्स वाले पार्ट में दे, कहीं ना कहीं आपको देगा। प्रीलिम्स वैसे भी दे चुका है आपको, है ना, तो Mains में भी इसको दिए जाने की संभावना है। तो आइए शुरुआत करते हैं बिना किसी देरी के। G-20 क्या होता है, इसकी फंक्शन यानी कि कार्यशैली कैसे होती है, इस पर तमाम मुद्दों पर हम चर्चा करेंगे। सबसे पहले मैं थोड़ा सा ब्रीफ कर दूं, मतलब ये एक्चुअली है क्या चीज, what is this, ये जो समूह है और किस उद्देश्य से इसको बनाया गया, कब बनाया गया, इसका हिस्टोरिकल बैकग्राउंड क्या रहा, इसको थोड़ा सा अपन चर्चा करते हैं। उसके बाद हम सीधे सीधे इसके कार्यशैली पर आएंगे, मतलब ज्यादा विस्तारित नहीं रहेंगे, वीडियो छोटा सा करेंगे, स्वीट एंड शॉर्ट में हम इसको बताने की कोशिश यहाँ पर करते हैं। तो सबसे पहले आपके जानकारी के लिए बता दूं कि भाई ये कैसा ग्रुप है। तो आपको पता होना चाहिए कि ये जो ग्रुप है ना एक प्रकार से इनफॉर्मल है। मतलब इनफॉर्मल का मतलब देखिए दो प्रकार के समूह होते हैं, दो प्रकार के ग्रुप होते हैं। एक होता है फॉर्मल होता है, एक होता है इनफॉर्मल होता है ना। या फिर यूं कहें कि भाई एक ऐसा ग्रुप जिसके पर्टिकुलर एक हेडक्वार्टर्स होंगे, एक पर्टिकुलर कोई अध्यक्ष रहेगा उसका, है ना। अध्यक्ष हो सकता है दो साल में बने, चार साल में बने, पांच साल में बने। जैसे कि देखो कोई भी आप संस्था ले लीजिए, यूनाइटेड नेशन ले लीजिए, और उसके अंतर्गत जैसे आप डब्ल्यू एच ओ ले लीजिए, राइट। और भी कोई हमारे भारत के अंतर्गत की कोई राष्ट्रीय स्तर की कोई संस्था लीजिए, अंतर्राष्ट्रीय, राष्ट्रीय कोई भी संस्था लीजिए, एक फॉर्मल का होता है जिसका मतलब भाई वहां पर कोई ना कोई उसका हेडक्वार्टर होगा, कोई ना कोई उनका कोई ऑफिस होगा, कोई एक अध्यक्ष रहेगा। अध्यक्ष जैसे मैंने बताया हो सकता है वो एक साल में परिवर्तित चेंज हो जाए, चार साल में रहे, पांच साल में रहे, उनका अपना एक पर्टिकुलर कार्यकाल ये समय होता है। इनफॉर्मल का मतलब होता है कि दोस्त सबसे पहले इसका कोई हेडक्वार्टर पहली बात नहीं होगा, कोई हेडक्वार्टर नहीं है मतलब इसका कोई सचिवालय नहीं है, याद रखना। जैसे हम पढ़ते हैं ना सार्क का काठमांडू है एंड ऑल ऐसा, तो भाई इसका कोई सचिवालय नहीं है। इसका मतलब क्या कोई देश इसका अध्यक्ष नहीं हो सकता? नहीं, अध्यक्ष रहेगा, देश अध्यक्ष करेगा, है ना, लेकिन कोई व्यक्ति जो है अध्यक्ष नहीं होगा। ध्यान से समझिएगा, देश अध्यक्षता करेगा। जैसे इंडिया जो है अभी इस वर्ष 2023 की जो है अध्यक्षता कर रहा है, लेकिन किसी व्यक्ति को इसका अध्यक्ष है ऐसा हम नहीं कहेंगे। नो डाउट कि यहाँ की जो प्राइम मिनिस्टर हैं, यहाँ की जो डिप्लोमेट्स हैं, वो इसको लीड करेंगे, लेकिन कोई एक पर्टिकुलर कोई व्यक्ति जो है, है ना, कोई पर्टिकुलर एक जो व्यक्ति है वो अध्यक्ष नहीं रहेगा। कोई एक देश है उसकी अध्यक्षता करेगा। सर कौन से देश हैं, कैसे अध्यक्षता करेंगे, ये भी हम बताते हैं आपको, वन बाय वन बताते चलेंगे, है ना। पहले हम इसके हिस्टोरिकल बैकग्राउंड पे चलते हैं। तो उन्नीस सौ निन्यानवे, नाइनटीन नाइनटी नाइन में पहली बार क्या किया गया, G-20 का जो है एक सम्मेलन आयोजित किया गया। स्टार्टिंग में जो ये लेकर आया गया था, इसका जो उद्देश्य था कि आर्थिक मामलों से, आर्थिक यानी कि हमारी जो इकोनॉमिक एक्टिविटी उनसे संबंधित था। वैश्विक स्तर पर आर्थिक मुद्दों को ध्यान में रखते हुए पहली बार 1999 में यह सम्मेलन आयोजित किया गया। इनकी संख्या धीरे धीरे बढ़ती चली गई। वर्तमान में इनकी जो संख्या है वो 20 है, लेकिन 20 जो है हमको ऊपरी तौर पे नजर आता है। एक्चुअली कितनी अभी मैं बताऊंगा, जब देशों के नाम आपको यहाँ पर मैं लिखाऊंगा तो आपको उसके नाम मैं बताते चलूंगा, ठीक है। अभी के लिए इतना समझना कि 20 नेशंस का क्या है, ये एक समूह है, ठीक है। दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट चीज, 2007-8 के दौरान भारत ही नहीं पूरे विश्व में यानी कि पूरे देश में बहुत बड़ी मंदी का सामना करना पड़ा था, मतलब जिसको वैश्विक मंदी हम बोलते हैं, ग्लोबल रिसेशन के नाम से जाना जाता है। उस समय यह एक निर्णय लिया गया कि अब जो G-20 है इसको बड़े स्तर पर लाने की आवश्यकता है। बड़े स्तर कहने का मतलब यह है कि भाई अब जो है हम इसको छोटे-छोटे या एक काम चलाओ संगठन के रूप में, या चलो ठीक है मन हुआ तो मीटिंग कर ले, ऐसा नहीं। इसको हम एक रेगुलर संगठन और एक बड़े स्तर, व्यापक स्तर की, जैसे जी सेवन जैसा होता है ना समिट, उस प्रकार से इसको हम बड़े स्तर पे व्यापक सम्मेलन के तौर पे शुरू करेंगे। ये निर्णय लिया गया और उसके बाद से हर वर्ष जो है ये G-20 की सम्मेलन की अध्यक्षता जो है वो करी जाती है। आइए सबसे पहले हम इसके सदस्य देशों की थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं। इनका क्या-क्या इंपॉर्टेंस है, क्या-क्या रोल है, टोटल इकोनॉमी में क्या इसका रोल है, टोटल जीडीपी में इनका क्या रोल है, वैश्विक व्यापार में क्या-क्या इनकी साझेदारी है, वैश्विक जनसंख्या में कितना कितना इनका कंट्रीब्यूशन है, वो सारी की सारी चीजें हम लोग यहाँ पर पहले समझ लेते हैं। उसके बाद इसके सीधे सीधे फंक्शन पे चलेंगे, ठीक है। तो यार इसको हम कॉन्टिनेंट के तौर पे हम याद रख लेते हैं। कॉन्टिनेंट मतलब देखो मैं यहाँ पर बनाते चल रहा हूँ, है ना, तो आप ऐसे याद रखेंगे तो शायद ये भी आपको ऐसे इस प्रकार से याद होगा। कॉन्टिनेंट का मतलब होता है हमारा महाद्वीप, ठीक है क्या, और ये ऐसा इस प्रकार से। तो हमने छह महाद्वीपीय के रूप में इसको क्या कर लिया, डिवाइड कर लिया जी। सबसे पहले ये जो तुम्हारा क्या हो जाएगा, नॉर्थ अमेरिका यानी कि उत्तरी अमेरिका। ये क्या हो जाएगा तुम्हारा साउथ अमेरिका यानी कि दक्षिणी अमेरिका। ये क्या हो जाएगा तुम्हारा अफ्रीका।
ये क्या हो जाएगा आपका यूरोप, ये है हमारा एशिया, हमारा देश भी इसी में आएगा, और यहाँ पर हो जाएगा ऑस्ट्रेलिया या फिर ओसानिया। देखो क्या होता है ना कि बाइफर्केट करके याद रखोगे तो चीजें क्या जल्दी याद होती है और मतलब आपको लॉन्ग टाइम तक याद रहता है। ऐसे में क्या होता है, कई बार आपने इसे ट्रिक से याद कर लिया, कुछ लाइक एक आता है ना गुरुजी सीता एसएससी पढ़ाते पढ़ाते एंड ऑल, ठीक है कर सकते हो, लेकिन वो तरीका से ज्यादा जो अच्छा तरीका होता है वो ये वाला होता है। आप इसको देखना, एक बार आप खुद प्रैक्टिस करिए, एक बार लिख के, मैं गारंटी दे रहा हूँ, मतलब लिख के एक से दो बार आप रिटर्न प्रैक्टिस करना, आपको सेम डे याद हो जाएगा और आपको आजीवन वो याद रहेगा, भूलेगा नहीं। ठीक, देखिए इसमें एक और आपको छोटा सा जो तरीका जो तैयार करना है वो यूज करना है, वो क्या करना है बेटा, आपको ना जी सेवन के देश याद रखने हैं और साथ ही साथ आपको ब्रिक्स के देश याद रखने हैं। देखो आपको मैं एक्चुअली कोरिलेट करके यहां पर बता रहा हूं, आप क्या करो, ब्रिक्स के देश को याद रखना और साथ ही साथ आप जो है वो जी सेवन के जो देश है वो याद रखना। बोले सर Mains में इसका क्या रोल है बेटा, रोल इसलिए है ना, क्या होगा कि अगर बड़ा प्रश्न आ रहा है और आपने पूरे देश के नाम लिख दिए हैं तो बहुत इंपॉर्टेंट, मतलब एक से डेढ़ नंबर तो फिसलेगा यार चेकर्स के हाथ से। आप समझिए इस चीज को, मैं ये नहीं बोल रहा हूं कि एकदम दस नंबर का क्वेश्चन आ रहा है तो भाई आपको सीधा सीधा उसी के आधार पे, नहीं। मान लेते हैं आपने, उसने कुछ क्वेश्चन पूछा, आपने बहुत सुंदर आंसर प्रस्तुति करी है और वो आपको सात साढ़े सात नंबर देता है। कब? जब आपने देश के नाम नहीं लिखे। लेकिन यदि आपने देश के नाम लिख दिए, अभी जैसे ट्रोइका मैं आपको बताने वाला हूँ, व्हाट इज दिस ट्रोइका, आपको मैं ग्रुप्स जो G-20 ग्रुप है उसके और चार अलग, सॉरी पांच अलग अलग और इनके सब ग्रुप हैं वो मैं बताने वाला हूँ, ठीक है ना। तो अगर आपने वहां से चीजें निकाल के इंसर्ट कर दी, आपने लिख दिया, तो डेफिनेटली भाई अगर किसी को सात मिला था ना तो आपको आठ से साढ़े आठ मिलेगा। और आप ये मत समझना सर एक ही तो नंबर है सर, इसके लिए क्या याद रखे करके, बेटा ऐसा नहीं है। आप जब याद करोगे तो कहीं ना कहीं वो काम आपको अवश्य आता ही है। तो आइए यहां से शुरुआत करते हैं। पहले जी सेवन के कितने देश हैं ये आप याद रख लो, फिर ब्रिक्स के देश है ना। तो जी सेवन के देश को अपन यहीं पे लिखते हैं, अलग से नहीं लिखेंगे। तो जी सेवन के देश में कौन कौन मिलेगा जी? सबसे पहले आप यहां से आ जाइए कनाडा, उसके बाद कौन है तुम्हारा यहां से हो जाएगा यूएसए। फिर आप यूरोप में चले जाओ तो यूरोप में कौन कौन मिलेगा आपको, यहां से आ जाओ आपको मिलेगा फ्रांस, है ना। उसके बाद कौन मिलेगा, जर्मनी, जर्मनी। फिर कौन मिलेगा, इटली, और कौन हो जाएगा यूके, यूनाइटेड किंगडम्स, ठीक है। तो ये आपके छह देश हो गए, Canada, USA, France, Germany, Italy, UK. और एशिया से जो एक देश मिलेगा इसका क्या नाम है, इसका नाम है जापान। ये देखो ये G-20 के मेंबर भी हैं और जी सेवन के भी हैं। तो मैंने जी सेवन देखो जी सेवन बोलेगा ना अरे सर ये तो छोटा सा है सर, सात तो मैं वैसे याद रख लूंगा, तो कोई दिक्कत नहीं, रख लो ना, कोई दिक्कत नहीं है। जी सेवन के देश आपने याद रख लिए, Canada, USA, France, Germany, Italy, UK, Europe से चार है भाई सोचो, और एशिया से एकमात्र है जापान। हो गया ये। अब आइए अब हम चलते हैं किधर, ब्रिक्स के जो देश हैं वो। तो ब्रिक्स के देश में कौन कौन हो जाएगा, अगेन एशिया से आपके चार मिलेंगे, कौन कौन से मिल जाएगा आपको, रशिया मिलेगा, चाइना मिलेगा, और कौन मिलेगा, इंडिया मिलेगा, ठीक है ना। और फिर दो और ले लो जी, एक आपको यहां से मिल जाएगा साउथ अमेरिका से। साउथ अमेरिका से जो मिलने वाला है उसका नाम हो जाएगा तुम्हारा, ये मिलेगा आपको ब्राजील। अभी हम किसकी बात कर रहे हैं, अभी हम बातें कर रहे हैं उन देशों की जो कि ब्रिक्स के अंतर्गत आते हैं, ब्राजील। और एक बच गया इधर से तुम्हारा साउथ अफ्रीका, साउथ अफ्रीका ये रहा, ठीक है क्या। चलिए जी, तो इस प्रकार से हमको जो है ये देश आपको देखने को मिले। गॉट it. Now अब हम यहां से देखेंगे कि यार ये तो हमने इन देशों की बातें कर ली। टोटल नंबर ऑफ नेशंस कितने एक बार फिर से काउंट करिएगा। टोटल नंबर ऑफ नेशंस यहां से मैं फिर से बता देता हूं आप लोगों को। देखो सात यहां से हो गए और तुम्हारे पांच यहां से हो गए, है ना। तो पांच में कौन कौन से, Brazil, South Africa, India, China, Russia, पांच के, और इधर से सात, one two three four five six और सेवन। तो सात और पांच कितने हो गए, दोनों मिला के हो गए हमारे बारह। अब हमको आठ और देश बस देखने हैं यार, बारह हो चुके ना, तो आठ और देश देख लो यहाँ पर। तो इधर से आओ, चलो इधर से आ जाओ, आठ देश देखने हैं हमको, है ना। तो ये हो जाएगा तुम्हारा जैसे कि one two three four five six seven eight. तो एक आप काउंट करते चलो, यहाँ से क्या आ जाएगा तुम्हारा, मैक्सिको आ जाएगा, एक कैंसिल, फिर एक कैंसिल करो, यहां से तुम्हारा क्या आ जाएगा, अर्जेंटीना आ जाएगा, अर्जेंटीना, दो हो गया। चलो जी, अब अपन यूरोप की ओर चलते हैं। तो यूरोप में तुम्हारे जो देश आएंगे, ये यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट याद रखना, टर्की। हालांकि टर्की का कुछ हिस्सा जो है एशिया में आता है, कुछ हिस्सा किधर आता है तुम्हारा, यूरोप में आता है ना। तो मैं इसको यूरोप में लेके चलता हूँ। याद रखना दो ऐसे देश हैं, एक रशिया है और एक आपका टर्की है। तो रशिया का कुछ हिस्सा एशिया में और कुछ हिस्सा यूरोप में, वैसे ही टर्की का कुछ हिस्सा आपका एशिया में और कुछ हिस्सा जो है यूरोप में आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये दोनों चीजों को आप लोग ख्याल रखना है, ठीक। चलिए आइए आगे देख लेते हैं हम लोग। नेक्स्ट, यहां से जो आपको देखने को मिलेगा टर्की के बाद, ठीक है, एक जो देश है वो हो जाएगा तुम्हारा यूके, सॉरी यूके तो हो चुका, यूरोपियन यूनियन EU यानी कि यूरोपियन यूनियन, है ना, ये आ जाएगा। यूरोपियन यूनियन के बाद जो हम यहाँ पर देखेंगे, है ना, ये कितना हो गया, चलो फिर से काउंट कर लो। हमने दो कर लिए थे ऑलरेडी, एक मैक्सिको डाला था, एक अर्जेंटीना डाला था। तो यहाँ से यूरोपियन यूनियन भी कैंसिल एंड टर्की भी कैंसिल, मतलब कैंसिल इन द सेंस ये अपने ले लिया। अब यहाँ से आ जाओ जी, यहाँ से आपको याद रखना है तीन देश यहाँ से आपको देखने को मिलेंगे। कहाँ से, एशिया वाले पार्ट से, है ना। ये तीन देश तुमको एस आई एस के फॉर्म में याद रखना है, एस आई एस। तो एस में हो जाएगा तुम्हारा सऊदी अरेबिया, एक एस में हो जाएगा तुम्हारा कोरिया या साउथ कोरिया, और एक जो रहेगा आई वो हो जाएगा तुम्हारा इंडोनेशिया।
इंडोनेशिया इसलिए भी इंपॉर्टेंट है, अभी बताऊंगा मैं, ठीक है। तो यहां से क्या क्या हो गया आपका, सऊदी अरेबिया, सऊदी अरेबिया यानी कि सऊदी अरब, ठीक है, और यहां से हो जाएगा तुम्हारा साउथ कोरिया, देन इंडोनेशिया, तीन हो गया। तो एक दो और तीन, इसको भी आपने कैंसिल कर लिया। अब एक और बच गया, ये है तुम्हारा अकेला ऑस्ट्रेलिया। तो इस प्रकार से आपके ट्वेंटी नेशंस हो गए। देखो मजाक मजाक में तुमको याद हो गया, बारह तुम्हारे क्या हो गए थे, जी सेवन और आपके ब्रिक्स वाले हो गए थे। उसके बाद हमने क्या किया, एक एक यहाँ पर ऐड करते चला गया, मैक्सिको ऐड किया, यहाँ पर हमने अर्जेंटीना ऐड किया, हमने यहाँ पर क्या ऐड किया, हमने टर्की और यूरोपियन यूनियन ऐड किया हमने। देन यहाँ पर हमने ऐड किया Saudi Arabia, South Korea, Indonesia और ये तुम्हारा ऑस्ट्रेलिया। आश्चर्य होगा कि अफ्रीका से हमको साउथ अफ्रीका बस आपको देखने को मिलेगा। दोस्तों यहाँ पर एक और चीज आप ध्यान दीजिएगा कि मैंने स्टार्टिंग में कहा कि कहने को तो बीस लगते हैं, लेकिन आप खुद देखिए यूरोपियन यूनियन के कितने मेंबर्स हैं, यूरोपियन यूनियन के कितने मेंबर्स हैं, खुद सत्ताईस आपके देश हैं। इन सत्ताईस देशों में कुछ यहाँ पर भी कॉमन रहेंगे आपके, फ्रांस, जर्मनी, इटली में, है ना। यूके तो खैर अलग हो चुका है, और यूके भी जो रहता है ये चार नेशंस का पार्ट है, मतलब चार नेशंस आपस में मिलकर यूके बनता है ना। इंग्लैंड हो जाएगा तुम्हारा, वेल्स हो जाएगा आपका, है ना, स्कॉटलैंड हो जाएगा, ठीक है, नॉर्थ आयरलैंड हो जाएगा। तो ऐसे आपके मिलके ये जो है आपके यूके बनते हैं, तो चार अलग। उसके बाद ये सत्ताईस में से फिर इनको तीन, तीन को कॉमन हटा दो तो वो फिर तुम्हारे सत्ताईस अलग, ऐसा। तो इस प्रकार से ये इतने सारे देशों का क्या है, ये समूह है। तो G-20 का मतलब आपको लगता बस है, बट ये कंप्लीटली मतलब आधा लगभग यूरोप है तुम्हारा, है ना, आधे से ज्यादा यूरोप है बोलो, ठीक है। तुम्हारे एशिया के भी ये सारे बड़े देश आ गए, ऑस्ट्रेलिया है, अफ्रीका से कम है यहाँ पर। देन आपके साउथ अमेरिका के भी दो बड़े देश हैं, लगभग फिफ्टी परसेंट लोग कवर कर लेते हैं, और तुम्हारा आधा लगभग ये नॉर्थ अमेरिका कवर कर लेते हैं। तो ऐसे अगर हम देखेंगे तो गिन के ट्वेंटी भले आपको नजर आ रहे हैं, लेकिन विश्व की एक बहुत बड़ी जो इकोनॉमी है उसको क्या करते हैं लोग अपने अंदर समाहित किए हुए रहते हैं। आइए इसके बारे में हम लोग थोड़ी सी कुछ और अन्य जानकारियां वो देख लेते हैं कि भाई ये जो G-20 है, मैंने स्टार्टिंग आप लोगों को बता दी कि क्यों किस पर्पस के लिए लेकर आया गया था। वर्ष दो हज़ार आठ के बाद से इनके जो एजेंडे हैं उसमें क्या हुआ, परिवर्तन हुआ। उसके बाद इनके एजेंडों में जो बाकी चीजें भी आने लग गई, मतलब पहले क्या होता था, केवल अर्थव्यवस्था से संबंधित था, पहले क्या था, केवल इकोनॉमिक, लेकिन लेटर ऑन जो है इनके एजेंडे में परिवर्तन किया गया और अब ये बाकी अन्य चीजों के लिए भी क्या हो गया, ये शामिल हुआ। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल ऊर्जा यानी कि एनर्जी, और एनर्जी में भी कैसा बेटा, क्लीन एनर्जी, याद रखना ना, क्लीन एनर्जी यानी कि स्वच्छ ऊर्जा। साथ ही साथ पर्यावरण, इसको लिखते चलिएगा क्योंकि इनकी कार्यशैली में अगर आपसे पूछा जाए कि इनका मुख्य जो उद्देश्य है वो किससे संबंधित है, क्या ये केवल आर्थिक गतिविधियों से संबंधित, तो बोलना नहीं। दो हज़ार आठ के पहले ये मेन फोकस जो था आर्थिक गतिविधियां थी, लेकिन दो हज़ार आठ के बाद से बाकी चीजों पर भी इन्होंने ध्यान केंद्रित किया है। तो पर्यावरण यानी कि एनवायरनमेंट हो जाएगा। इसी में हम देखेंगे जलवायु परिवर्तन, जलवायु परिवर्तन यानी कि हो जाएगा क्लाइमेट चेंज, जिसको सीसी के रूप में जाना जाता है। इसके अलावा तुम्हारा कृषि यानी कि एग्रीकल्चर, ठीक है। इसके अलावा आपका क्या आ जाएगा दोस्त, इसके अलावा आएगा तुम्हारा जो सबसे ज्यादा जैसे मुद्दा जिसकी हम बातें करते हैं, है ना, जिसका जो कहना चाहिए कुछ ऐसे संगठन है जो विरोध भी करते हैं, तो होता है तुम्हारा आतंकवाद विरोध, याद रखिएगा क्या हो जाएगा आतंकवाद यानी कि एंटी टेररिज्म, आतंकवाद विरोध, एंटी टेररिज्म, है ना। तो ये सारी के सारे जो मुद्दे हैं ये शामिल कर लिए गए हैं, मतलब अब सिर्फ आर्थिक गतिविधियों पर नहीं, इन मुद्दों पर भी जो है G20 वर्क करेगा, इन मुद्दों के लिए भी जो क्या करेगा G20 जो है प्रतिबद्ध है। तो प्रतिबद्धता जो है ये दोनों चीजें आप लोगों को याद रखनी है, है ना। तो मैंने G20 क्या है, कितने देशों का समूह है, ये भी मैंने बताई। मैंने ये भी बताया कि G20 जो है उनका उद्देश्य किन किन चीजों से संबंधित है। अब हम इसकी बातें करेंगे कि भाई यहाँ पे जो ट्रैक्स होते हैं तो दो ट्रैक्स आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। ट्रैक्स मतलब दो इनके तरीके हो सकते हैं। तो एक जो होगा ट्रैक मतलब रास्ते, एक को हम जानेंगे शेरपा के रूप में और एक को हम जानेंगे वित्तीय। शेरपा को हम शेरपा ही कहेंगे और वित्तीय का मतलब होता है आपका फाइनेंशियल। ये कार्य कैसे करेगा, है ना, क्योंकि आपने हेडिंग देख रखा था इसकी वर्किंग जो सिस्टम है यानी कि कार्य जो प्रणाली है, ये कार्य कैसे करेगा, इसके हम लोग यहाँ पर बातें कर रहे हैं। अब समझिएगा, दो चीजों को समझना आपके लिए आवश्यक है। G20 के अंतर्गत जो दो चीजें होनी है, एक होनी है तुम्हारी शेरपा होनी है और दूसरी जो होनी तुम्हारी वित्तीय यानी कि आपकी फाइनेंशियल। वित्तीय को पहले आसानी से समझ लेते क्योंकि बिल्कुल आसान है, इसमें कोई बड़ी लाइक रॉकेट साइंस जैसी कुछ चीजें नहीं है। G20 के अंतर्गत, और वैसे भी यार देखो कोई भी संगठन होगा तो बिना वित्तीय साझेदारी के, बिना वित्तीय प्रोत्साहन के, या फिर यूं कहें कि बिना मनी के फ्लो के वो संभव नहीं होगा। मतलब बाकी कुछ चीजें रहे ना रहे, वित्तीय जैसी चीजें, ये वित्तीय प्रबंधन जैसी चीजें उसमें जरूर आपको देखने को मिलेंगी। तो ये क्या होता है, सीधा सीधा उस पर्टिकुलर स्टेट के या उस पर्टिकुलर नेशन के या तो सीधे सीधे फाइनेंस मिनिस्टर या तो वहां के केंद्रीय बैंक के गवर्नर। कहने का मतलब है जिस भी देश में क्या होता है ना कि हर किसी देश में हो सकता है वित्त मंत्री ना रहे, या हो सकता है हर किसी देश में आपके केंद्रीय बैंक के गवर्नर ना रहे। तो जिस देश में वित्त मंत्री हैं या जिस देश में गवर्नर हैं या जिस देश में दोनों हैं, तो दोनों के दोनों क्या करेंगे, इनसे वित्तीय संबंधी जो भी इनकी क्रियाकलाप होंगे, जो भी आर्थिक एक्टिविटीज रहेंगी, जो भी इकोनॉमिक एक्टिविटीज रहेंगी, उनका जो नियंत्रण होगा वो कौन लोग करने वाले हैं, इस देश के संबंधित एफएम यानी कि वित्त मंत्री या फिर वहां की गवर्नर।
तो अगर G20 से संबंधित कोई भी वित्तीय कार्य प्रणाली है तो उसका दिशा निर्देशन, उसका गाइडेंस, उसके डायरेक्शन का जो कार्य है उस पर्टिकुलर देश से संबंधित वहां के वित्त मंत्री या फिर गवर्नर जो है वो किया करेंगे। तो ये सीधा सीधा आता है तुम्हारा वित्तीय ट्रैक, मतलब दो रास्ते हमने बना दिए हैं, एक जाता है फाइनेंस की तरफ और एक जाता है तुम्हारा शेरपा की तरफ। मतलब सर शेरपा क्या चीज है? शेरपा अपने आप में कुछ यूनिक सा लग रहा है। तो शेरपा की अगर मैं बातें करता हूं तो पहले इसके वर्ड्स को हम समझ लेते हैं। शेरपा आप लोगों ने जनरली सुना होगा, जो हिमालय वगैरह पर्वतारोही जो लोग रहते हैं, हिमालय रोहण वगैरह करते हैं, तो उन लोगों को आपने शेरपा के संदर्भ में जाना या फिर सुना होगा। वहां पर जब हम शेरपा के बारे में समझते हैं तो शेरपा का कार्य होता है कि गाइडेंस करना, मतलब आप यहां से नीचे से जमीन से पर्वत की ओर जा रहे हैं या चढ़ रहे हैं तो आप क्या करेंगे, उसके लिए एक गाइडेंस की आपको आवश्यकता पड़ती है, गाइडेंस की आपको नीड पड़ती है। तो जब आपको गाइडेंस की आवश्यकता पड़ती है, गाइडेंस की आपको नीड पड़ती है, तो एक व्यक्ति रहता है जो कि डेडिकेटेड होता है और इस व्यक्ति को हम लोग कहते हैं शेरपा। लेकिन यहां पर वैसा कुछ मतलब मीनिंग नहीं है, यहां पर मतलब कोई आपको पर्वत नहीं चढ़ा रहा है, यहां पर आपको पर्टिकुलर आयोजन के लिए, क्योंकि देखो G20 का जो आयोजन है, G20 सम्मेलन जो होना है वो हर वर्ष होना है, प्रत्येक ईयर होना है, प्रत्येक वर्ष जो है एक अलग देश करेगा, एक देश तो नहीं कर सकता सेम ईयर, है ना। तो हर वर्ष जब क्या किया जाएगा, आयोजन किया जाएगा, उससे संबंधित मुद्दों पर विचार किया जाएगा, तो उसके लिए एक व्यक्ति की आवश्यकता पड़ती है जो कि आने वाले जो प्रोग्राम होगा उसका क्या करेगा, वो गाइड करेगा। आने वाले प्रोग्राम में क्या क्या चीजों पर बातें होंगी, कैसे कैसे सम्मेलन होगा, कहां कहां से लोग आएंगे जाएंगे, किनको प्रतिनिधि के रूप में रखा जाएगा, मतलब जो व्यक्ति रहते हैं ना डेलीगेट जिसको हम कहते हैं, किसको हम अतिथि के रूप में आमंत्रित करेंगे, क्योंकि G20 members के अलावा कुछ ऐसे भी संस्था है, कुछ ऐसे भी संगठन है या कुछ ऐसे भी देश हैं जिसको हम सीधा सीधा आमंत्रित करने वाले हैं, यानी कि इनवाइट करने वाले हैं अतिथि के रूप में। तो पूरे प्रोग्राम की जो रूपरेखा बनाई जानी है, पूरे प्रोग्राम का, पूरे कार्यक्रम का जो एक प्रकार से ड्राफ्टिंग किया जाना है, वो किसके दिशा, दिशा निर्देशन में होता है, वो होता है तुम्हारे शेरपा। तो सर शेरपा क्या कोई व्यक्ति हो सकते हैं? डेफिनेटली कोई एक व्यक्ति जो रहता है उसको उस, उस देश का शेरपा नियुक्त किया जाता है। प्रश्न आएगा सर क्या पूरे G20 का एक शेरपा हो सकता है? बोले नहीं, पूरे G20 का एक शेरपा नहीं होगा। हर देश अपने अपने स्तर पर, अपने अपने लेवल पर शेरपा जो है नियुक्त करता है और शेरपा के अंदर बहुत सारे और सहायक जो है वो हो सकते हैं। जैसे कि इस बार के जो हमारे शेरपा हैं वो हैं दोस्तों, याद रखना, अमिताभ कांत। अगर आपने नाम लिख दिया, मैं बार बार बोलता हूँ, छोटी छोटी चीजों को यदि आप मेंशन करते हैं, छोटी छोटी चीजों को यदि आप लिखते हैं तो आपके लिए बहुत ही ज्यादा वो इन्फ्लुएंस करता है। मतलब आपको चेकर्स को लगेगा हाँ यार आपको इसके बारे में पूरी ए टू जेड नॉलेज है, पूरी डिटेलिंग्स आपको पता है, वो सोचेगा कि यस ही हैज या she has some knowledge. तो अमिताभ कांत जो है वर्तमान में हमारे शेरपा हैं। मैंने बताया ना कि इसका कार्य क्या होता है। अब देखो आप लोगों को एक और एग्जाम्पल से आपको समझाता हूं।
अभी हाल ही में आपने देखा होगा जैसे G-20 की अभी सब मीटिंग हमारे यहाँ होनी है, इंडिया में होनी है, जम्मू कश्मीर में। तो आपने देखा होगा कि अभी कुछ दिन या कुछ महीने पहले आ, इनके जितने भी सदस्य हुआ करते थे, G-20 के जितने भी सदस्य हैं और उनके जो शेरपा हैं, जैसे हमारे शेरपा कौन है, अमिताभ कांत है, और दूसरे देश के अन्य जो शेरपा, अच्छा कौन हो सकते हैं भी मैं बताऊंगा ना, जस्ट वेट। तो ये सारे के सारे शेरपा ने आपस में मिलकर एक मीटिंग जो है तय करी कि हमको आगे आने वाले सम्मेलन में क्या क्या चीजें करनी है, नहीं करनी एंड ऑल। ये मीटिंग हुआ था राजस्थान में, आपको जानकर आश्चर्य होगा कि यस राजस्थान में हुआ था। और वहां पर बहुत सारे आपने सीनरीज वगैरह देखे होंगे, मस्त से वो महलों वगैरह में बैठे हैं, झील वील के किनारे आनंद ले रहे हैं और आगे आने वाले प्रोग्राम्स पे उन लोग चर्चा कर रहे हैं। तो सर क्या चर्चा करते हैं, जैसे मैं आपको बताता हूँ, देखो मान लेते हैं यहाँ पर मैं आप लाइव सेशन ले रहा हूँ या मैं यहाँ पर रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ, ठीक है ना। तो एक ऐसा व्यक्ति होगा जो सारा सेटअप करके रेडी रखेगा कि यार यहाँ पर ये कैमरा है, ये माइक है, ये डिजिटल बोर्ड है, ये पेन है, है ना। वो आके मुझे पहले से बता देगा कि सर ये यहाँ यहाँ पर ये चीजें करनी है। या मान लेते हैं मैं और कोमल सर यहाँ पर क्या कर रहे हैं, एक लाइव सेशन हम कंडक्ट कर रहे हैं, हम दोनों वहां पर आए हैं। मैं और जो कोमल सर हैं हम डेलीगेट्स हैं, डेलीगेट्स मतलब हम जो है प्रतिनिधि हैं। हम लोग जो यहाँ पर आके क्या करेंगे, आपस में चर्चा करेंगे, बातें करेंगे, नॉल जो भी करेंगे। लेकिन इसके पीछे का जो पूरा सेटअप करके रखा है जिन्होंने कि हाँ यहाँ पर ये कैमरा ऐसे सेट होगा, यहाँ पर आपको ये करना है, ये बटन आपको दबाना है एंड ऑल, ये सारी की सारी जो चीजें हैं वो हमारी एक टीम है। वो जो टीम है वो इन चीजों को करके हमको दे रही है। तो वही जो टीम है जो पूरा का पूरा चीज नेतृत्व करेगी या पूरे का पूरा चीज का जो सेटअप करेगी उसको जाना जाता है शेरपा के रूप में। इसलिए मैंने तो दो हमारे यहाँ ट्रैक मिलेंगे, एक तो हमारा हो गया वित्तीय यानी कि फाइनेंशियल, जो कि मैंने ऑलरेडी बता दिया कि कौन मेंबर्स हो सकते हैं, एक होगा हमारा शेरपा। अब बड़ा सवाल यह है कि सर शेरपा में कौन बन सकता है, क्या हम किसी को भी बना सकते हैं? बोले नहीं, ऐसे व्यक्ति जो कि राजनीति के बहुत अच्छे जानकार हों, या फिर यूं कहें कि बहुत ही अच्छे ये राजनयिक रहे हों, या यूं कहें हो सकता है एक्स आईएएस ऑफिसर्स रहे हों, आईएफएस ऑफिसर हो, आई आईपीएस रहे हो, मतलब कहीं ना कहीं वो सरकारी नीति को क्रियान्वयन करने के बारे में जानकार हों, उनका अच्छा खासा अनुभव हो, एक्सपीरियंस हो, कि कोई राजनेता भी हो सकता है, मतलब एक्स भी हो सकता है और आपका करंट भी हो सकता है। जैसे पीयूष गोयल को भी शेरपा बनाया गया था, आपकी जानकारी के लिए बता दें। मतलब जब इसके पहले आ, सम्मेलन हुआ, मैंने बताया ना अभी हम इंडिया में कर रहे हैं, इसके पहले कहां पर हुआ था, इंडोनेशिया में होता, अब कहां पर होना है, अब जो होना है वो तुम्हारा ब्राजील में होना है, ठीक है। तो हम क्या करते हैं कि इसके पहले या बाद में जब भी हुआ तो हम उस राजनयिक को भी हम बना सकते हैं, किसी राजनेता को भी बना सकते हैं, मतलब उनको आपस में आ, बातचीत करने में, नियंत्रण करने में, किसी प्रोग्राम को कार्य करने में, है ना, उसको संचालन करने में उसको महारत हासिल हो, उसको एक्सपीरियंस हासिल हो, तो हम किसी भी व्यक्ति को हम शेरपा जो है नियुक्त कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं कि ये सारी की सारी चीजें आपको यहां पर समझ आ गई होंगी। वापस हम यहां पर आते हैं बैक टू द पॉइंट्स, है ना, ताकि बाकी चीजें भी हम लोग फटाफट इससे कवर कर लें, राइट। चलिए तो जी G-20 क्या है, इसका सचिवालय नहीं होता, ये चीजें मैंने बता दी। कौन-कौन इसके सदस्य होते हैं, कौन-कौन इसके मेंबर्स होते हैं, वो भी चीजें हमने यहाँ पर देखी हैं, है ना। इसके शिखर सम्मेलन के लिए क्या-क्या चीजें, जैसे हमने यहाँ पर बताया दो ट्रैक होते हैं, शेरपा और वित्त ट्रैक, ये दोनों की दोनों चीजें मैंने ऑलरेडी यहाँ पर बता दी। इसके अलावा हमने ये भी बताया कि इनका जो मुख्य जो मुद्दा है वो पहले आर्थिक हुआ करता था, लेकिन अब जो है बाकी अन्य चीजों पर, जैसे हमने यहाँ पर ऑलरेडी बताया जो है, अ, अ, व्यापार यानी कि ट्रेड हो जाएगा, एनर्जी, ऊर्जा, पर्यावरण है, जलवायु परिवर्तन है, भ्रष्टाचार विरोध है, आतंकवाद विरोध एंड ऑल, इन सब चीजों पर भी ध्यान केंद्रित किया जाता है। सतत विकास यानी कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट है, कृषि है एंड ऑल, ये सारी की सारी चीजें मैंने बता दी। यस, अब सबसे महत्वपूर्ण चीज यहां पर यह भी आता है कि सर आपने कहा था कि टोटल ग्लोबल इकोनॉमी में इनका क्या योगदान है एंड ऑल, ये भी आप बता दीजिए। तो चलिए आपको बता दूं, लगभग पिचासी प्रतिशत दोस्तों याद रखना विश्व के जीडीपी में लगभग 85% जो कंट्रीब्यूशन है वो किसका होने वाला है, वो G20 का होने वाला है। साथ ही साथ 75% जो होगा वो ग्लोबल ट्रेड यानी कि विश्व व्यापार में, विश्व व्यापार में 75% जो योगदान है वो किसका होना है, इस G20 का होना है। साथ ही साथ लगभग दो तिहाई जनसंख्या पूरे विश्व की, यानी कि लगभग छियासठ परसेंट आप ले लीजिए, तो छियासठ परसेंट परसेंटेज याद रखिएगा, पूरे विश्व की लगभग छियासठ परसेंट, सिक्सटी सिक्स परसेंट जनसंख्या ये G20 नेशंस है। पूरे विश्व का लगभग पिछहत्तर प्रतिशत व्यापार कौन करता है, G20 करता है। पूरे विश्व का लगभग पचासी परसेंट, लगभग पचासी प्रतिशत जो जीडीपी में योगदान देता है वो कौन देता है, वो तुम्हारा G20 देता है। ये डेटा आप लोग याद जरूर रखना, ये लेटेस्ट डेटा है, इनके ऑफिशियल वेबसाइट से लिया गया जो डेटा है मैंने आप लोगों को यहाँ पर बताया। चलिए अब एक बड़ा शब्द यहाँ पर जो वर्ड जो यूज होना है इसकी कार्य प्रणाली के अंतर्गत जो है कि भाई G20 के कार्यशैली में ट्रॉयका क्या होता है, आपका क्वेश्चन आ सकता है। What is the troika in G twenty, है ना। तो अपन इसके कार्यशैली के अंदर, क्योंकि देखो मेन जो आपका टाइटल था वो तो कार्यशैली, तो कार्यशैली वाली चीजों पर हम ज्यादा ध्यान केंद्रित करेंगे। आपको इनिशियल हमने चीजें बता दी, क्या क्या चीज इनके फंक्शंस होते हैं, क्या क्या इनके उद्देश्य होते हैं, ये भी हमने बता दिया, कैसे अध्यक्षता करी जाती है ये भी मैं आपको यहां पर बताऊंगा, ध्यान से समझना। तो यार ट्रॉयका जो रहता है इसमें क्या करते हैं, अभी वर्तमान में जो कौन है सदस्य, मतलब जो अध्यक्षता जो कर रहा है वो कौन है तुम्हारा, भारत है। इसके पहले किन्होंने किया था, इंडोनेशिया ने किया था। कब, 2022 में। इंडिया कब कर रहा है, 2023 में कर रहा है। अब 2024 में कौन करने वाला है, ब्राजील करने वाला है। 2024 में ब्राजील करने वाला है। तो याद रखना जो सदस्य देश इस समय अध्यक्षता कर रहा है, जिसने इसके पहले अध्यक्षता करी और जो अब अध्यक्षता करेगा, इन तीनों को मिलाकर बनाया जाता है एक ट्रायंगल, जिसको हम लोग जानते हैं ट्रॉयका के रूप में। तो दो नंबर का भी या चार नंबर का भी यह प्रश्न आ सकता है, या अगर बड़ा प्रश्न आता है इसकी कार्यशैली में तो आप इसको जरूर से मेंशन करिएगा कि ट्रॉयका क्या चीज होता है। तो फिर से बता दूं कि जो अध्यक्ष कर रहा है, जो अध्यक्षता कर रहा है वह देश, इसके पहले जिस देश ने अध्यक्षता करी, और अगले वर्ष जो देश अध्यक्षता करेगा, इन तीनों का जो संयुक्त रूप से एक ग्रुप बनेगा, क्लब बनेगा, इसको हम लोग जानते हैं किसके रूप में, ट्रोइका के रूप में। ग्रुप और क्लब से एक चीज और मैं यहां पर बता दूं कि G20 की अध्यक्षता कैसे होगी इसके लिए तय किया जाता है, ये अलग-अलग इनके ग्रुप जो है वो बनाए जाते हैं। <coughs> सॉरी, तो यहां पर तीन, सॉरी पांच अलग-अलग आपको यहां पर क्या देखने को मिलेंगे, समूह देखने को मिलेंगे G20 के अंतर्गत ही। और ये समूह कैसे होंगे, कैसे कार्य करेंगे, आइए हम इसकी थोड़ी सी चर्चा यहां पर कर लेते हैं शॉर्ट में, उसके बाद मैं बाकी चीजें आप लोगों को यहां पर बताता हूं मैं, ठीक है क्या। चलिए, तो यहां से मैं आप लोगों को बता दूं मेरे दोस्तों, ध्यान से देखते रहिएगा कौन-कौन से हमको समूह जो है, कौन-कौन से ग्रुप्स आपको यहां पर देखने को मिलते हैं। पहला जो होगा ग्रुप वन होगा। ग्रुप वन में कौन-कौन होगा, तुम्हारा ऑस्ट्रेलिया होगा, देन कनाडा, सऊदी अरेबिया और यूनाइटेड स्टेट्स होगा। ग्रुप टू जिसमें हम हैं यानी कि इंडियंस हैं, राइट, तो इंडिया है, रशिया है, साउथ अफ्रीका है और टर्की है। ये जो है हम लोग इसके अंतर्गत है। जैसे आप देखिए 2015 में टर्की में हुआ, देन 13 जो रशिया था, 23 आपका, आपका इंडिया हुआ, और इसके बाद फिर से जो है 25 यहां पर होना ऐसा संभावित माना जा रहा है, ठीक है। नाउ अगला जो ग्रुप यहां पर देखने को लैटिन अमेरिका, इसमें केवल तीन मिलेंगे, अर्जेंटीना, ब्राजील और मैक्सिको यहां पर आपको देखने को मिलेगा। फिर यहां पर आते हैं ग्रुप जो फोर है वो वेस्टर्न यूरोप है, इसके अंतर्गत आपको क्या-क्या मिलेगा, फ्रांस, जर्मनी, इटली और यूनाइटेड किंगडम। मतलब यही वो जो लोग हैं जो तुम्हारे किसके अंतर्गत थे, जी सेवन के अंतर्गत थे। उसके बाद है आपके एशिया ग्रुप, तो यहां पर आपको चाइना है, मतलब ईस्ट एशिया जिसको कहते हैं, China, Indonesia, Japan, South Korea, ठीक है ना। चलिए, तो इस प्रकार से आपको यहां पर ये आपको देखने को मिलेगा। ये आपका पांच ग्रुप हुए। तो ये पांचों ग्रुप को मिलाकर मतलब वन टू थ्री फोर फाइव, ये हमारा क्या बना है, G20 का टोटल ग्रुप्स बना है, जिसको हमने कहा था, है ना, अलग अलग समय पर क्या करेंगे लोग, अध्यक्षता जो है वो करेंगे। तो हर ग्रुप में से एक, जैसे इस ग्रुप से इस, इसने एक बार किया, फिर अगला ग्रुप से इसने एक बार करना है, ना, 2024, फिर कोई ऐसा एक अगला ग्रुप। तो अपने ग्रुप में से आपस में इन लोग तय करते हैं, डिसाइड करते हैं कि कौन कौन जो है कब कब अध्यक्षता करेगा, राइट। तो उम्मीद करता हूं कि मेरे द्वारा दी गई जो जानकारी है आप तक पहुंची होंगी, आपको समझ आई होंगी। तो अगर कार्यशैली के बारे में आपसे पूछा जाए तो सबसे पहले आपको क्या बताना है, मैं फिर से एक बार शॉर्ट में ब्रीफ कर देता हूं। जब भी आपको कार्यशैली के बारे में जब आपसे पूछा जाता है, जब आपसे कहा जाता है कि आप इसकी जो कार्यशैली के बारे में लिखिए करके, है ना, तो सबसे पहले आपने बता देना है कि भाई जो G20 है उसका प्रमुख उद्देश्य क्या चीज था, किस उद्देश्य के लिए इसको शुरुआत किया गया था और वर्तमान में अभी क्या क्या इसके प्रमुख उद्देश्य हैं, आपने ये बता दिया। देन आपने बताना है कि इसके दो ट्रैक्स होते हैं, एक ट्रैक को हम लोग जानते हैं वित्तीय यानी कि फाइनेंशियल, और एक जो ट्रैक होता है तुम्हारा होता है शेरपा। दोनों के बारे में बता देना है कि क्या-क्या इनके काम हो सकते हैं और कौन-कौन जो व्यक्ति हैं या कौन-कौन मेंबर्स हैं इनके सदस्य जो है बन सकते हैं। मतलब वित्तीय जो आपका ट्रैक रहेगा इसमें कौन आगे आएगा, मतलब उस देश के वित्त मंत्री, उस देश के गवर्नर, और शेरपा में कौन आगे आ सकता है यानी कि कोई भी डिप्लोमेट हो सकता है जिसको इसका अच्छा खासा अनुभव होगा। दोनों के कार्य क्या-क्या होंगे ये चीजें आपको बतानी है। तीसरा जो आपको बताना है कि G20 जो रहता है वो टोटल कितने देश है यहाँ पर, और उन देशों में जो है कितने कितने आपके अलग अलग ग्रुप्स यहाँ पर बने हुए हैं, जैसे लास्ट में हमने यहाँ पर बताया, उन ग्रुप्स के बारे में आपको बता देना है और इस हिसाब से इनकी क्या होनी है, अध्यक्षता होनी है। चौथा आपने यहाँ पर बताना है कि जो सदस्य जो देश होगा या जो देश अध्यक्षता कर रहा होगा और इसके पहले जिन्होंने करी है और जो बाद में करेगा उनको मिलाकर बनाया जाता है ट्रॉयका। और ये आपस में मिलकर क्या करते हैं, जो संचालित जो आपका क्या बोलते हैं मुद्दा जो रहेगा उस समय जो आपका जो भी आपका टॉपिक रहेगा उसको आपस में मिलकर ये तीनों के तीनों जो देश हैं वो हल करने की कोशिश करेंगे। मतलब ये तीनों देशों का आपस में क्या बनेगा, एक समूह बन जाता है जिसको ट्रॉयका के नाम से जाना जाता है। मतलब ये परिवर्तनशील होता है। जैसे आपसे पूछा जाएगा क्या भारत अगले वर्ष के ट्रॉयका में शामिल रहेगा, जी हाँ बिल्कुल रहेगा, क्योंकि देखिए अभी भारत अध्यक्षता कर रहा है, अगले वर्ष क्या हो जाएगा, वो एक्स हो जाएगा, जस्ट एक्स हो जाएगा ना, क्योंकि चौबीस के लिए तेईस जो है एक्स हो जाना है ना, तो अगले वर्ष भी भारत जो है उस ट्रॉयका के ग्रुप में शामिल होगा, राइट। पांचवा आपने यहां पर बताना है कि आ, इनके कार्यशैली के अंतर्गत जो टोटल इकोनॉमी जो रहती है इंडिया सॉरी पूरे विश्व की, वो कि, किस प्रकार से प्रभावित होती है, जीडीपी में कितना इनका योगदान होता है और किन किन चीज़ों को लोग क्या करते हैं आगे लेकर आते हैं। तो इस प्रकार से आप पांच पॉइंट में इन चीज़ों को आप लिख सकते हैं और डेफिनेटली आपके दस नंबर के हिसाब से पांच जो पॉइंट है आपके लिए सहायक जो है वो सिद्ध हो जाएंगे। तो चलिए और ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियो के साथ हम मिलेंगे और कुछ नए वीडियोस आपके लिए लेकर आएंगे। आप बने रहे हमारे साथ, यानी कि Competition Community के साथ। और सबसे महत्वपूर्ण एक और चीज मैं आपको यहां पर बता दूं, हमारा जो Bilaspur सेंटर है उसका जो ऑफलाइन क्लासेस जो शुरू होनी है, एक तो मंगला में ऑलरेडी यहाँ पर चल ही रहा है Mangla Chowk पे, हमारा एक नया जो सेंटर, एक नया जो हब स्थापित हो रहा है वो है गांधी चौक पर Bilaspur में। और इसकी जो कक्षाएं आपको देखने को मिलेंगी ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ जून से, पच्चीस जून को मोस्ट प्रोबेबली हमारा इंडक्शन का प्रोग्राम होगा और छब्बीस से समथिंग हमारी कक्षाएं जो वहां पर प्रारंभ हो जाएंगी। तो बिना किसी देरी के आप आइए हमारे डेमो क्लासेस का आनंद लीजिए। आप देखिए कि हमारे फैकल्टी मेंबर्स कैसे पढ़ाते हैं, कैसे डील करते हैं और क्यों ना ही हम इस चीज़ को सामने लेकर आएँ, क्योंकि जो चीज़ें आपको क्लास में कराएंगे वो चीज़ें हम यहाँ पर बहुत सारी यूट्यूब के फॉर्म में, लाइव सेशन के फॉर्म में या दूसरे फॉर्म में आपके लिए ऑलरेडी हम ये यहाँ पर लेकर आते रहे हैं। तो मिलते हैं हम और किसी ऐसे वीडियो के साथ, तब तक आप बने रहिए हमारे साथ, यानी कि Competition Community के साथ। Thank you so much, जय हिंद।
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम COCO।